Praise the Lord, I greet you all in the matchless name of Lord Jesus Christ. आज एक और बात मैं आप लोगों के सामने रखना चाहूँगा। ये बहुत कॉमन है, आप लोगों ने कई बार बहुत से लोगों के मुँह से सुना होगा। सब कहते हैं कि सब भगवान एक हैं। जब कभी मैं उनसे जीसस के बारे में बात करता हूँ और वो कहते हैं हाँ हाँ बिल्कुल सही है, अच्छी बात है, बिल्कुल Jesus is a true and living God, और हम जीसस को भी मानते हैं, हम कृष्ण को भी मानते हैं, हम साईं को भी मानते हैं, हम हम तो वाहे गुरु को भी मानते हैं क्योंकि हम तो गुरुद्वारों में भी जाते हैं, हम तो अजमेर शरीफ। बहुत कॉमन सा एक लोगों का एक जवाब होता है कि सब भगवान एक हैं, है ना। क्या कहते हैं? सब भगवान एक हैं। और ये बड़ी कंफ्यूजन क्रिएट करता है। अगर हम देखें कि बहुत सारे धर्म हैं और हर धर्म में ऐसी बातें बताई जाती हैं। तो कोई कहता है कि शंकर ने आ, आ, और ब्रह्मा ने इनफैक्ट इस पृथ्वी की रचना की, और आ, कोई कहता है कि खुदा ने सब कुछ बनाया, कोई कहता है कि वाहे गुरु ने सब कुछ बनाया, कोई कह रहा है कि जो है जीसस ने सब कुछ बनाया। बहुत कंफ्यूजिंग है, है ना। हर धर्म कहता है कि मेरे जो भगवान है, मेरे जो गॉड है, उसने सब कुछ बनाया। तो हर कोई क्लेम कर रहा है कि उसके जो गॉड है, उसके जो भगवान है, खुदा है, जो भी है, आप कुछ भी कह सकते हैं, उन्होंने इस पूरी कायनात को बनाया है और वो ही सच्चा बादशाह है इस पूरी दुनिया का, इस पूरी दुनिया को चलाने वाला वही एकमात्र है और वही क्रिएटर है। तो सारे क्लेम कर रहे हैं कि वो जिसको मानते हैं वो सच्चा क्रिएटर है। तो इसके बीच में एक कन्फ्यूज़न की अवस्था क्रिएट होती कि भाई सबने तो क्रिएट नहीं किया होगा, क्योंकि सब दावे कर रहे हैं मैंने बनाया, मैंने बनाया, मैंने बनाया, लेकिन बनाया किसी एक ने है, लेकिन दावे बहुत सारे पेश हो रहे हैं। जैसे कि ताजमहल अगर मैं पूछूं ताजमहल किसने बनाया, तो आप बता सकते हैं कि वो शाहजहाँ ने बनवाया था। अब अकबर कहे मैंने बनवाया था, अगर औरंगजेब कहे मैंने बनवाया था, नहीं नहीं, वो सारे किंग थे, they all were kings, but बनवाया तो शाहजहाँ नहीं था। तो आप कैसे कह सकते हैं नहीं वो सबने बनवाया था, they all are same, no it's not like that, है ना। अब जैसे मैं अगर भीड़ में खड़ा हूँ रेलवे स्टेशन में, तो मेरा जो बेटा है वो मेरे चेहरे को पहचानता है, और वो जब अपने डैड को ढूंढेगा उस भीड़ में कि मेरे डैड मेरे लिए कोल्ड ड्रिंक लेने के लिए गए हैं, जूस लेने के लिए गए हैं, तो वो देख सकता है कि भीड़ में से जो एक चेहरा आ रहा है वो उसके डैड का है। और वो मुझे डैड कहेगा और मेरी गोद में चढ़ेगा और मुझसे जो भी चीज़ें उसे चाहिए होंगी वो मांगेगा। वहाँ पर और भी बच्चे होंगे, बहुत सारे रेल, रेलवे स्टेशन बहुत सारे बच्चे होते हैं, उनके भी बहुत सारे आ, हम देखते हैं कि पेरेंट्स होते हैं, उनके भी पापा वहाँ पर हैं। तो क्या सबके पापा मेरे पापा हो जाएंगे? नहीं, मैं अपने बाप को जानता हूँ, मैं अपने पापा के चेहरे को पहचानता हूँ, है ना। सब बाप है तो इसका मतलब ये नहीं कि सबके बाप मेरे बाप, no, I know who is my individual father, मैं उसके चेहरे को जानता हूँ। I can recognise in, in his face in between the crowd also. तो सारे भगवान एक नहीं, एक ही भगवान है। सारे परमेश्वर नहीं, एक ही परमेश्वर है। लेकिन वो कौन है कैसे पता लगेगा? क्योंकि दावे तो सभी पेश कर रहे हैं। हम बस एक लाइन कह कि नहीं सब भगवान एक होते हैं, ऐसे नहीं, एक ही वो परमेश्वर है, लेकिन वो कौन है ये हम कैसे पता लगाएं? आज मैं इसका आपको सबसे ईजिएस्ट वे बताता हूँ। जब भी आप अकेले बैठे हों, या आप रात को सोने के लिए जा रहे हों, या दोपहर में आप अकेले बैठे हैं, या अर्ली मॉर्निंग, जब भी आपको लगता है कि इस वक्त आसपास सुकून है, शांति है, आप दिल से एक प्रार्थना करें। आप उसमें जीसस का नाम नहीं लेना, जीसस को ध्यान नहीं करना, आप किसी भगवान का भी नाम नहीं लेना, वाहेगुरु का भी नहीं, और अल्लाह का भी नहीं, किसी का नाम मत लेना, किसी को ध्यान भी मत करना। सिर्फ ट्रांस में आप कह सकते हैं कि आप एक अनंत में आप बस एक प्रार्थना करना, हाथ उठाकर चाहे तो आप कह सकते हैं, आप कह सकते हैं that whomsoever has created me, जिसने भी मुझे बनाया है और जो इस पूरी कायनात को बनाने वाला है, जो इस ज़मीन और इस आसमान को बनाने वाला है, जो सच्चा क्रिएटर है, जो सच्चा सृष्टि करता है, जिसने मुझे और ये सारी दुनिया बनाई, जो इस दुनिया पर, इस पूरे, है ना, आप कह सकते हैं कायनात पर राज करता है, वो सच्चा खुदा, वो सच्चा परमेश्वर कौन है? Who are you? I want to know you, I want to see you, I want to dedicate my life to you, reveal yourself upon me. आप उसको बुलाएं, है ना। वो अननोन गॉड, आप नहीं जानते वो कौन, बट आप उसे बुलाइए। दैट होम सो एवर, जो भी है वो आज की रात अपने आप को मुझ पर प्रकट करे। हो सकता है आज की ही रात, हो सकता है तीन दिन बाद, हो सकता है हफ्ते भर बाद, दस दिन बाद, पंद्रह दिन बाद, hundred and ten percent sure है that you will get some answer. Bible में लिखा है जैसा तेरा विश्वास है वैसा तेरे साथ हो। और जितनी इंटेंसिटी के साथ, जितने आप डीप जाकर उसे बुलाएंगे, वो सर्टेनली वो आएगा। क्योंकि बाइबल में भी ऐसा लिखा है कि ढूंढोगे तो तुम पाओगे, है ना। ऐसा लिखा है कि मांगोगे तो मिलेगा, ढूंढोगे तो पाओगे, और खटखटाओगे तो तुम्हारे लिए खोला जाएगा। और न्यूटन का भी थर्ड लॉ कहता है every action is having equal and proportionate, है ना, रिवर्स एक्शन ऑल्सो।
तो आप जब मांगेंगे तो आपको मिलेगा, आप जब ढूंढेंगे उसको आप उसको पा लेंगे, आप जब खटखटाएंगे आपके लिए खोला जाएगा। ये हेवन का प्रिंसिपल है। तो आप जो भी आपके सामने आए, आपको बस ये प्रार्थना करनी कि जिसने भी मुझे और जिसने ज़मीन और आसमान को बनाया, जो, जो सच्चा सृष्टि करता है, वो अपने आप को मुझ पर रिवील करे। मैं उसे देखना चाहता हूँ, मैं उसे जानना चाहता हूँ, मैं उसे अपनी ज़िंदगी देना चाहता हूँ। जो भी सच्चा परमेश्वर है वो मेरे सामने आए, किसी न किसी माध्यम से आए। और मैं आपको पूरे दावे के साथ कह सकता हूँ कि अगर आप सच्चे परमेश्वर को बुलाएंगे तो सच्चा परमेश्वर ही आएगा और कोई नहीं आएगा। और जो भी आपके सामने आता है, मैं नहीं जानता कौन आएगा, आपके इस प्रार्थना करने के बाद आपको इस प्रार्थना का जो उत्तर मिले और जो भी आपके सामने प्रकट हो, आप उसे अपना जीवन दीजिए, आप उसे अपना जीवन दीजिए। मैं नहीं जानता कौन आएगा, लेकिन जो भी आए आप उसे माने। मैंने ऐसा बहुत सारे लोगों को बताया कि आप इस तरीके से प्रार्थना करो, क्योंकि वो बहुत कन्फ्यूज़न में होते हैं, भाई इतने सारे रिलीजन, इतने सारे धर्म हैं पूरे विश्व में, कौन सच्चा है, कौन सच्चा खुदा है, कौन सच्चा क्रिएटर है, कैसे पता चलेगा। तो आप इस प्रार्थना को ज़रूर करें। और मैंने बहुत से लोगों को बताया और दस दिन के बाद, पंद्रह दिन के बाद, एक महीने के बाद लोगों ने मुझे बताया that I had some encounter, I had some experience, please tell me more about Jesus. उन्होंने मुझसे और यीशु के बारे में जानने की इच्छा जताई। कहीं ना कहीं यीशु ने उनको जो है अपने आप को समझने का मौका दिया, परमेश्वर ने अपने आप को प्रकट किया। तो मैं इस एक्सप्लेनेशन के साथ आप सभी को मैं शुभ रात्रि कहता हूँ, गुड बाय कहता हूँ। हम हर धर्म की इज्जत करते हैं और हर एक उस इंसान की मैं इज्जत करता हूँ जो प्रार्थना करता है, जो पूजा पाठ करता है, जो इबादत करता है। आप सभी बहुत अच्छे लोग हैं। वो हर एक इंसान अच्छा है जो भगवान पर, गॉड पर, अल्लाह पर, वाहेगुरु पर, किसी पर भी विश्वास रखता है, क्योंकि कम से कम वो मानता तो है कि कोई है और वो ढूंढ रहा है। और सही बात बताऊं, जो ढूंढ रहा है वो एक दिन पा भी लेगा कि सच्चा परमेश्वर कौन है। लेकिन वो लोग जो नास्तिक हैं, ढूंढ ही नहीं रहे, वो तो सबसे बड़े अभागे हैं। आप सबको प्रभु यीशु मसीह के नाम से धन्यवाद। जय मसीह की। आप इस वचन को ज़रूर सुनें और शेयर करें, सिर्फ और सिर्फ प्रभु यीशु के नाम की महिमा के लिए। Praise the Lord.